है है सो। ह销ल वर्यवन अगर आप एउ Giving affect को युज करते है our अगर आपने । अजल्फॉ पर अपटkachस को बाय करके रखा ए और आपको Юज कुछ अगर आपको पता नहीं कि stop loss order होता है कैसे stop loss order ऑडर एग्जगूट होता है कैसे stop loss order को लगाते हैं यह सब कुछ आज कर मैं आपको बताने वालाओ Angel One एप पर, यहाँ पर आप साइड में देख सकते हो, यहाँ पर मैं अपने पोर्टफोलिय पर सबसे पहले चले जाता हूँ और यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कि मेरे पास कौन से कौन से स्टॉक है, यहाँ पर आप दे तो 210 रुपी झाल हाँ मेरे आपने 120 रुपी हें, देख 혼자 होसे पहले है, मेरे स्टॉक करूप थे YouTubeं मेरे ढाल यहाँ तो इसे यह पच्छ बहक्त आए इसकिन सबकर दीा जाएगा 95 पर वो exit हो जाएगा इससे यह होगा कि आपका जो लॉसे वो कम होगा अम stop loss order दूसरे तरीके से भी यूज करते हैं जैसे कि आपने 100 रुपीज पर किसी stop को buy किया अब वो stop चले गया 120 रुपे ठीक है 120 रुपे चला गया अब मैं stop loss कहा लगा मैं trailing stop loss यूज करूँगा ठीक है इसका पार्ट तू मैं बनाऊंगा trailing stop loss को लेकिन यह है पहला stop loss order simple stop loss order के बारे में आज मैं आपको बता रहे हो लो इसके बात के वड़े में आपको बता हूँगा trailing stop loss order के बारे में तो simply अभी आप देखो कि मेरे पास जो बहल का जो stock है यह मैंने 130 रुपीज पे लिया था और अभी इसका price चलो है 182 रुपीज आप साइड में सब कुछ देख सकते हो अब मैं इसको click करता हूँ और यहां पे मैं इस पे sell पे मैं click करता हूँ ठीक है अब जैसे market अभी चल र यहां पे थोड़ा smart order पे जाएंगे तो यहां पे आपको option भी लेगा stop loss order ठीक है अब 180 चालू है अब मैं इसके थोड़ा 10 पॉइंट पीछे stop loss order लगा था हूँ ठीक है यहां पे मैं को simply click करना है अब यहां पे मैं stop loss order लगा हूँ 170 रुपीज का trigger price और limit price आप सेम रख सकते ह ठीक है थलका सब अपडाउन आप रख सकते हो trigger price आपको उपर ले लखना है limit price ठोड़ा एक एक रुपया दो रुपया कम आप रख सकते है ठीक है तो आप stop loss order limit में आपको लगाना है और यहां पे sell और confirm आपको कर देना और यहां पे कर देना yes ठीक है तो यहां पे आप लगा कर रखा है 170 लगा कर रखा है अगर market price नीचे reverse भी आता है तो मेरा 170 पे exit हो जाएगा और मेरा profit में ही होगा ठीक है क्योंकि मैंने यह stock अभी profit में ही है कि मैं इसको cancel इस order को cancel करना है तो आप cancel भी यहां से कर सकते हैं ठीक है मैंने cancel कर दिया तो I hope guys कि आपको clear हो चुक हूँ कि stop loss order कैसे आपको लगाना है अपने stocks में